हेलो हाय नमस्कार, मैं आपका सूरज सर स्वागत करता हूं आज के इस सेशन में। आज हम बात करने वाले हैं कि बेसिकली जब हम N I O S board से अपना टेंथ या ट्वेल्थ करते हैं तो उसमें कई बार जो है वन ईयर का गैप होता है या टू ईयर का गैप होता है, राइट। तो एक बच्चे ने मुझसे सवाल कहा था कि सर आ, मैं टीचिंग बैकग्राउंड में जाना चाहता हूँ, गवर्नमेंट टीचर का, सेंट्रल का, तो वहाँ पर इंटरव्यू होगा तो इंटरव्यू में मैं क्या जवाब दूंगा, है ना। भाई बोलने को बोल सकते हैं कि आप आखिर ये N I O S board में क्यों आ गए, क्या कारण था। तो अगर ये बोलता कि हम कंपार्टमेंट आए थे या कुछ इस तरह की चीज़ें आती है तो एक नेगेटिव इम्पैक्ट आता है वहाँ पे, ठीक है। हालांकि ये सजेशन होता है कि सच्चाई बोल देनी चाहिए, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हमारी सच्चाई हमारी पर ही भारी पड़ जाती है। तो क्या बोलना है, कैसे बोलना है, कितनी इसकी वैल्यू है और कहाँ कैसे क्या इसका यूज हो सकता है, ये सभी विद्यार्थियों को पता होना चाहिए, क्योंकि आप सभी N I O S board में हैं और N I O S board के बाद आगे कुछ ना कुछ आप करने की प्लानिंग कर रहे हैं। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि हमारे ऐसे कौन कौन से विद्यार्थी रहे हैं और किस किस फील्ड में वो सक्सेसफुली कौन सा मुकाम हासिल किया है N I O S करने के बाद में। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम चाहेंगे कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें और जल्दी से एक लाख सब्सक्राइबर हमारा पूरा करें, जिससे कि हम भारत के उन तमाम विद्यार्थियों तक पहुंच पाएं जिन्हें आज की डेट में आपकी तरह एक अच्छे ट्यूटर, एक अच्छे काउंसलर और एक अच्छे गुरु की तलाश है। और हमारे डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहां पर आपको बहुत सारे लिंक मिल जाएंगे, हमारा आपको वो मिल जाएगा, क्या बोलते हैं, फ्री काउंसलिंग का व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, जहां हमें डायरेक्ट कांटेक्ट करके अपनी क्वेरीज को क्लियर कर सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए आज अपने इस सेशन की हम शुरुआत करते हैं। तो भाई हमारा जो मुद्दा है वो यही मुद्दा है कि let be suppose अगर मैं एक विद्यार्थी हूँ, है ना, अपने ऊपर लेता हूँ, और मैंने मान के चलिए कि दो हज़ार बाईस में टेंथ का एग्जाम दिया, let be suppose, या दो हज़ार इक्कीस में टेंथ का एग्जाम दिया, दो हज़ार इक्कीस में टेंथ का एग्जाम दिया, एग्जाम्पल लेते हैं। तो अगर मैंने दो हज़ार इक्कीस में टेंथ का एग्जाम दिया है और मैंने दो हज़ार इक्कीस में एग्जाम दे दिया, तो इक्कीस में ही मैं इलेवेंथ में रहूँगा और बाईस में जो है, बाईस में थ्री में जो भी है हमारा ट्वेल्थ हो जाना चाहिए। लेकिन अभी मान के चलिए तेईस या चौबीस चल रहा है, तो जो एक साल का गैप हो गया है तो उसके हिसाब से कैसे होगा, क्योंकि N I O S से हम दो हज़ार चौबीस में कर रहे हैं और वैसे मान के चलिए होना चाहिए दो हज़ार तेईस में या बाईस में, तो वन टू ईयर के गैप में हम कैसे क्या कह पाएंगे और कहाँ तक ये बात बोलना आ, ये जेन्युइन होगा कि हमारे साथ क्या हुआ नहीं हुआ, और किस तरह के जवाब इंटरव्यूज में देने चाहिए, क्योंकि थ्योरी में तो आप निकाल लेंगे, कोई इशू नहीं होगा, बट एक इंटरव्यू जब लिया जाता है आपसे किसी भी गवर्नमेंट जॉब में, तो इंटरव्यू का मतलब होता है कि आपसे दो तीन बातें वो जानना चाहते हैं। पहला, वो आपका बैकग्राउंड जानते हैं। अच्छा, बैकग्राउंड कभी भी चेक वेक नहीं करते हैं वो वो बस वहाँ उसमें बोल देते हैं, बाद में इंक्वायरी वगैरह बहुत ही रेयर होता है, वो भी तब जब आप नर्वस होते हैं। आपका कॉन्फिडेंस ही आपको वहाँ पर शो करता है कि आप सच बोल रहे हैं या झूठ बोल रहे हैं। एक तो आपका कॉन्फिडेंस हो गया, तो बैकग्राउंड से उन्हें लगता है कि हाँ जी ये जो विद्यार्थी है अपना, वो अपना किस हद तक इसकी, देखिए बैकग्राउंड में इसलिए जानते हैं कि जैसी हैबिट होती है, नेचर और सिग्नेचर कभी नहीं बदलता है।
तो बैकग्राउंड में जानने का मतलब होता है कि किसी का परवरिश, किसी की चीज़ें जो हैबिट में आती है वो आगे भी रहती है, वो नहीं बदलती है। और दूसरी बात ये कि कुछ ऐसे सवाल आपसे अटपटे पूछ देते हैं जिससे कि आपको समझ नहीं आता है कि क्या जवाब दे। कई बार ऐसा होता है। तो जो भी सवाल आपसे पूछते हैं उसका एक साइकोलॉजी बस इतना जानने का होता है कि क्विक रिएक्शन आप क्या देते हैं। आप नर्वस हो जाते हैं, है ना, आप पल्ला झाड़ देते हैं कि नहीं जी हम इसका जवाब नहीं देंगे, या आप ऐसा करते हैं कि बिल्कुल मतलब डर जाते हैं, या आप उसको दृढ़ता के साथ उस चीज़ को सॉल्यूशन है, मतलब वो आपका माइंड चेक करते हैं कि आप प्रॉब्लम ओरिएंटेड हैं या सॉल्यूशन ओरिएंटेड है। प्रॉब्लम ओरिएंटेड का मतलब होता है कि सवाल ही केवल आपको दिख रहा है अगर पूछा गया है तो, या आप उसके सॉल्यूशन को ढूंढ रहे हैं, यानी कि जिस पद पे आपको बैठाया जाएगा, जो जॉब आपको दी जाएगी वो एक रिस्पेक्टेड है ना, रिस्पेक्टेड होता है, तो उसमें अगर इस तरह की कोई सिचुएशन आता है तो आप कैसे हैंडल करेंगे। तो इंटरव्यू को मैं थोड़ा साइकोलॉजी बता रहा हूं आपको, हालांकि इसमें बहुत डिटेल है, मैं इस पर नहीं जाऊंगा। तो मान के चलिए किसी विद्यार्थी का फोन आया तो उसने कहा कि सर एक साल जब मैं इलेवेंथ में था तो मेरे कंपार्टमेंट आ गए, मतलब इलेवेंथ में मैंने टी सी ले लिया। उसने ऐसा कुछ कहा, मैंने टी सी ले लिया और सर उसके बाद जो है अब मैं N I O S से करना चाहता हूं, क्योंकि अगर मैं उसमें वापस सी बी एस ई या उस बोर्ड में करूंगा तो फिर से मुझे इलेवेंथ करना पड़ेगा और फिर ट्वेल्थ देना पड़ेगा, मतलब एक साल मेरा खराब हो जाएगा, ठीक है ना। तो ऐसे केस में वो मुझसे पूछ रहा था कि सर हम क्या कर सकते हैं, इंटरव्यू में पूछेगा तो हमने कहा देखो आपको रीजन देना है बट लॉजिकल रीजन देना है और कोशिश करनी है कि मोरल रीजन होना चाहिए। मोरल मतलब जो एक आप कह सकते हैं जैसे कि सर हमारा हेल्थ इशू रहा था, या आप हेल्थ इशू में हो सकता है कि आपको उसमें बोल दे कि हाँ ठीक है फिर चेक करवाएंगे, तो आप नर्वस तो नहीं होते, या बेस्ट है कि घर की कुछ ऐसी परिस्थिति रही थी जिसकी वजह से हमें पढ़ाई को हम नहीं कर पाए थे, या कुछ भी, या घर में सिचुएशन रह गया था, या ऐसा वैसा, एक ऐसा रीजन आप दे सकते हैं जिससे कि वहां पर लगे कि हाँ ठीक है, इस तरीके से उस सीन में भी इसने अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखा, मतलब इसके पास एक ऑप्शन था, डिस्टर्ब हुआ फिर भी आगे बढ़ा और यहाँ तक पहुंचा है। तो ये रीजन वहां पर दिया जा सकता है, वो अपने हिसाब से आप देख सकते हैं, वहां पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी बाकी बात रही कि N I S board का जो मार्कशीट है उसकी कितनी वैल्यू है, तो मैं आपको पहले बता देता हूं कि जो N I S है हमारा वो इंडिया के टॉप थ्री बोर्ड में से सेकंड नंबर पे आता है। तो आप सोच के देखिए कि अगर इंडिया के टॉप थ्री में से सेकंड नंबर पे आता है तो क्या ऐसे बोर्ड पे सवाल उठाना सही होगा, वो भी तब जब भारत सरकार यानी जो इंडियन एजुकेशन, इंडिया का जो मिनिस्ट्री, एजुकेशन मिनिस्ट्री है उसके अंदर आता है। ये बिल्कुल सोचना गलत है। अगर कोई र्यूमर फैला हुआ है या लोग इस चीज़ को बोलते हैं तो उनका माइंडसेट केवल ऐसा है कि ओपन से देने पर वही लोग देते हैं जो आ, ऐसा है पढ़ते नहीं हैं, वही लोग करते हैं। ये एक माइंडसेट है। आप देखिए ना, ट्वेल्थ के बाद इग्नू होता है, वो भी बिल्कुल ओपन सिस्टम जैसा होता है, बट इग्नू के बारे में लोगों का जो माइंडसेट है बहुत ही अच्छा है, पॉजिटिव रिस्पॉन्स है।
कारण क्योंकि उन लोगों ने देखा है। पर N I S में क्या है, नंबर ऑफ पॉपुलेशन कम है, जिसकी वजह से लोगों को यही लगता है कि भाई ऐसा है कि जो फेल वेल कर गया वही N I S देता है, बट ऐसा नहीं है। ये सच बात है कि N I S उन सभी विद्यार्थियों को मौका देती है जो फेल कर जाते हैं या पढ़ाई कंटिन्यू नहीं कर पाते हैं। बट ऐसे विद्यार्थियों को भी तो मौका दे रही है ना जो बिल्कुल फ्रेशर हैं, जो टेंथ भी N I S से कर रहे हैं, ट्वेल्थ भी N I S से कर रहे हैं। इवन आपको जानकर हैरानी होगी, पता नहीं आपको पता कि नहीं पता, N I S में तीसरी क्लास का भी एग्जाम होता है, पांचवी क्लास का भी होता है और आठवीं क्लास का भी होता है। अब हम इनमें डील नहीं करते हैं। इनमें डील क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि बच्चा सीधे टेंथ का एग्जाम देना चाहता है, भाई थर्ड का एग्जाम, फिफ्थ का एग्जाम, एट का एग्जाम दिया जा सकता है N I S में। तो ये अपने आप में एक सिस्टमेटिक तरीका है जिसमें आप यू पी एस सी लेवल तक भी जाएंगे तो उसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। बात केवल इंटरव्यू की थी जिससे हम आपको चर्चा कर रहे थे। आप जे ई को ले लीजिए, नीट को ले लीजिए, हमारे बहुत सारे विद्यार्थी नेवी में सेलेक्ट हुए हैं N I S से अपना फिजिक्स और मैथ को लेकर, या पायलट में भी बहुत सारे गए हैं, है ना। तो इस तरीके के जब आप देखते हैं कि हमारे बीच में लोग हैं जो N I S से पढ़कर अपने लाइफ में कुछ अच्छा कर रहे हैं। देखिए, कुछ ना होने से अच्छा होता है कुछ अच्छा होना। अब अगर किसी की पढ़ाई ड्रॉप हो गई है और लाइफ में वो आगे बढ़ना चाहता है तो उसकी कौन मतलब कौन सा उसने बड़ा पाप कर दिया बताइए? क्या उसको ये सजा मिलनी चाहिए कि भैया वो ओपन से नहीं कर सकता है, पढ़ाई नहीं करेगा, जिंदगी खराब हो गई? अगर भारत में एक ऐसी व्यवस्था है जो इन सभी लोगों को मौका देती है कि आप अपने जो डिसकंटिन्यू हो चुका है स्टडी उसको कंटिन्यू करके लाइफ में जो बनना चाहते हैं वो बन सकते हैं, तो इसमें क्या बुराई है? केवल इसलिए क्योंकि लोग कहते हैं कि ये अच्छा नहीं है, ये नहीं, वो नहीं है। तो लोग कहते हैं तो उनका बैकग्राउंड देखो, जो लोग बोलते हैं उनके पास नॉलेज ही नहीं है। इनफैक्ट मैं भी उस लिस्ट में था, जब तक मुझे N I S के बारे में नहीं पता था तो मैं भी यही सोचता था हाँ N I S ऐसे ही है, इसका है। लेकिन एक ऑफिसर लेवल पे देखेंगे, पढ़ा लिखा व्यक्ति होगा, किसी फील्ड में जाएंगे तो वहाँ आपके साथ ये चीज़ें नहीं होंगी, ठीक है ना। फिर भी मैं बोलता हूँ कि हो सकता है इन फ्यूचर प्राइवेट सेक्टर में एक आध दो कंपनी ऐसा मिल जाए जो लोगों के बातों को लेकर आपके साथ ऐसा बोल सकता है कि N I S board है, हम ये करेंगे। देखिए वो बहुत रेयर बता रहा हूं मैं, एक आध कंपनी का नाम होगा, पूरी दुनिया में एक सौ छियानवे देश है, एक सौ छियानवे है, इतना आबादी, उसमें से अगर एक आध कंपनी अगर इस तरह का रिस्पॉन्स देता है तो हम उसे इग्नोर करेंगे तो ही बेटर होगा, ठीक है। देखिए हमारे पास इतने कॉल्स आते रहते हैं, हमारे पास इतने कॉल्स आते रहते हैं कि हमें साइलेंट में रखना होता है जब हम वीडियो बना रहे होते हैं, इसलिए हम बोलते हैं कि हमें कॉल ना करके व्हाट्सअप किया करें, और बच्चे हैं डायरेक्ट कॉल कर देते हैं, हम समझ सकते हैं उनकी बात को। तो मैं ये बता रहा था कि देखिए गवर्नमेंट जॉब में कोई भी परेशानी आपको नहीं होगी और आप जैसे बाकी बोर्ड के स्टूडेंट होंगे वैसे ही आप होंगे। देखिए किसी भी सरकारी नौकरी की जब एग्जाम होता है, गवर्नमेंट का कुछ भी होता है, तो वहाँ पर कभी भी ट्वेल्थ के परसेंटेज के बिहाफ पे जॉब नहीं मिलती है। वहाँ उनका सिलेबस होता है, उसको पढ़ना होता है और उस कंपटीशन को हमें क्रैक करना पड़ता है, तब जाकर वो जॉब हमें मिलती है।
तो ये तो जो टेंथ और ट्वेल्थ की पढ़ाई होती है ना, वो तो एक बेसिक है, इतना होना चाहिए। उसके बाद अब आगे लाइफ में जो करना है वो कर सकते हैं, ठीक है। और एक बात ध्यान रखिएगा, जब रिजल्ट आपका आएगा तो कई विद्यार्थी लोग आलस कर देते हैं, आपका रिजल्ट आ गया, मार्कशीट अगर आपके पास नहीं आया है तो कांटेक्ट कीजिए रीजनल सेंटर को या नोएडा हेडक्वार्टर को, वो मार्कशीट आपके पास रहना बहुत जरूरी है। इसके अलावा प्रोविजनल यानी माइग्रेशन सर्टिफिकेट है वो भी आपको लेना है, है ना, ये भी आपके लिए जरूरी है। और इन सबों को बड़ा संभाल के आपको रखना है, जैसे बाकी बोर्ड्स के साथ आप रखते हैं, ठीक है। तो देखिए कई बार जो होपलेस हो जाते हैं ना, मैं लास्ट में दो तीन मिनट लेना चाहूँगा। जो विद्यार्थी लोग एकदम होपलेस हो जाते हैं, एन आई एस में आते हैं, वो बोल रहा था कि सर मैं बहुत होपलेस हो गया हूँ, समझ नहीं आ रहा है। तो मैंने उसको एग्जाम्पल दिया कि धान का पौधा देखा है आपने, धान के पौधे में क्या होता है कि बीच बीच में कुछ घास उपज जाती है, ठीक है, और वो क्या करता है, जो धान होता है, फसल होता है ना, उस फसल के न्यूट्रिशन को ले लेता है। तो वैसे ही हम अपने माइंड में देखिए, जो होना है वो तो होके रहेगा, उसको हम टाल नहीं सकते हैं। अपने कर्म मेहनत करके तो बहुत कुछ किया जा सकता है, लेकिन एक बात बता रहे हैं कि जो हमारा अतीत में घटना घट चुका है उसको तो हम नहीं बदल सकते ना। तो अब उस चीज को लेकर अगर हम अपने दिमाग में निगेटिव थॉट्स लाएंगे तो आज हमारा वर्तमान जो है ना, प्रेजेंट डिस्टर्ब हो जाएगा और फ्यूचर ऑटोमेटिक खराब हो जाएगा। तो अब हमारे हाथ में जो है खाली वो करना है। मैंने उसको यहाँ तक कहा कि देखो दुनिया में ना, वो उसने कहा सर मुझे यही वाली जॉब चाहिए, मैं बहुत डिप्रेशन हूँ। मैंने कहा अगर ऐसे डिप्रेशन में रहोगे तो आप वो जॉब ही नहीं निकाल पाओगे। बोला सर इंटरव्यू वगैरह में जो है बहुत डर लगेगा। मैंने कहा कि देखो इंटरव्यू जब देने जाते हो तो अगर आप ये सोच के जाओगे कि भाई हमें ये जॉब मिलेगी तभी हमारी लाइफ आगे बढ़ेगी और नहीं मिलेगी तो हम बिल्कुल डाउन चले जाएंगे, मतलब पूरी डिपेंडेंसी अगर उस पर रह गई तो ऑटोमेटिक आप नर्वस हो जाओगे। आपको सेकंड प्रायोरिटी देना उस जॉब को कि ठीक है यार अपना काम कर रहे हैं, जान नहीं दे देंगे, अपना बेस्ट दिए, इंटरव्यू जो पूछेगा जवाब देंगे, बात खत्म, एकदम कॉन्फिडेंट। नहीं मिला तो कोई बात नहीं, बहुत सारे दुनिया में काम है। देखिए कई बार होता है कि जो आप काम कर रहे होते हैं वो काम में आपको सफलता नहीं मिलती है और बाद में एहसास होता है कि अच्छा हुआ उसमें सफलता नहीं मिली, नहीं तो मुझे इतना बड़ा चीज नहीं मिल पाता। तो भगवान को पता होता कब किसको क्या देना है, ठीक है। तो कुछ जो प्लानिंग है नेचर का उस पर हमें विश्वास करना चाहिए, पर एक हमारे पास है काम करना, मेहनत करना, वो कंटिन्यूटी में काम करते रहिए, कंटिन्यूटी में काम करते रहिए, और यही जो आपका वर्किंग है यही आपको आगे ले जाएगा। तो इसी के साथ आज इसको हम बाइंड अप करेंगे। फिर भी आपके कुछ डाउट्स आ जाते हैं, क्वेरीज आते हैं, तो आप मुझे हमारे दिए गए WhatsApp number nine six four three four eight zero two zero one पे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। और अगर डिले होता है रिप्लाई देने में या किसी चीज़ में तो बी पेशेंस, थोड़ा सा सब्र कर लेना, हम रिप्लाई जरूर आपका देंगे। So thank you so much, wish you all the best.